आपका एक बार फिर से हमारे YouTube channel Surya star Akshaj में स्वागत है। आज मैं एक नए टॉपिक के साथ में आप हाजिर हूँ। आज का टॉपिक है क्रिया। तो आइए पढ़ते हैं हम क्रिया। तो परिभाषा है, जिस शब्द से किसी कार्य के करने या होने का बोध होता है उसे क्रिया कहते हैं। जैसे खाना, पीना, जाना, पढ़ना, लिखना आदि। यानी कि जिस जिस शब्द से किसी के कार्य का होने का बोध होता है उसे हम क्रिया कहते हैं। जैसे खाना खाना, पीना, पढ़ना, लिखना, ये सब क्या है? क्रिया है। और क्रिया विकारी शब्द है, यानी कि विकारी यानी कि इसमें कोई परिवर्तन आ सकता है। जिन शब्दों में परिवर्तन आते हैं वो विकारी शब्द होते हैं। तो क्रिया शब्द क्या है? विकारी है। क्रिया क्या है? विकारी है। इसके रूप, लिंग, वचन और पुरुष के अनुसार बदलते हैं। यानी कि ये इन क्रिया का जो रूप है वो लिंग, वचन और पुरुष के अनुसार बदलते हैं। क्रिया के मूल रूप धातु कहे जाते हैं। क्रिया के मूल रूप धातु कहे जाते हैं। क्रिया का ज्ञान मूल धातु में ना जोड़कर कराया जाता है। जैसे देख से देख प्लस ना। अब देखो क्या है, मूल धातु जो शब्द होंगे उनमें ना जोड़ करके क्रिया का ज्ञान कराया जा सकता है। जैसे देख से देखना, देखना खा प्लस ना तो खाना, कर से प्लस ना, कर प्लस ना तो करना। क्रिया के भेद। अब क्रिया के भेद क्या है? कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद होते हैं। कर्म के आधार पर तो पहला क्या है? सकर्मक क्रिया और दूसरा है अकर्मक क्रिया। सकर्मक क्रिया वाक्य में प्रयुक्त क्रिया का फल, यानी कि क्रिया का फल जब कर्म पर पड़ता है तो वहां सकर्मक क्रिया होती है। कौन सी क्रिया होती है? सकर्मक क्रिया। क्या वाक्य में जो क्रिया का फल है, यानी कि क्रिया का प्रभाव जब कर्म पर पड़ता है, कर्म पर पड़े तो वहां सकर्मक क्रिया होती है। यानी कि कहने का मतलब है जिस वाक्य के अंदर कर्म होगा तो वहां वो वहां क्या हो जाएगी, उस वाक्य के अंदर वो सकर्मक क्रिया मानी जाएगी जहां कर्म आएगा। जैसे राम पुस्तक पढ़ता है। अब देखो राम क्या है? करता है।
और पढ़ता, पढ़ता शब्द क्या है? क्रिया है। अब राम क्या पढ़ता है? राम पढ़ता है, क्या पढ़ता है? पुस्तक। तो पुस्तक क्या है? कर्म। तो ये कौन सी क्रिया हो गई? सकर्मक क्रिया हो गई। अब दूसरा आता है अकर्मक क्रिया। अब अकर्मक क्रिया क्या होता है? जब क्रिया का फल कर्ता पर पड़ता है, यानी कि उस वाक्य में कर्म नहीं आता है। ज्यादातर यही होगा कि वाक्य के अंदर क्या नहीं आएगा? कर्म नहीं आएगा। जैसे अब क्या क्या है, क्रिया का फल कर्ता पर पड़ता है, वह अकर्मक क्रिया होती है। जैसे राम हंसता है, अब राम क्या करता है? हंसता है। अब क्रिया क्या है? हंसता कौन है? राम। हंसता कौन है? राम। तो ये हंसता शब्द क्या है? क्रिया है। और क्रिया का प्रभाव किस पर पड़ रहा है? राम पर पड़ रहा है। तो कर्ता पर पड़ रहा है, तो यहाँ अकर्मक क्रिया हो जाएगी। इसी प्रकार मूल क्रिया। अब क्या व्युत्पत्ति के आधार पर क्रिया के दो भेद होते हैं। व्युत्पत्ति यानी कि उत्पत्ति के आधार पर, उत्पत्ति के आधार पर क्रिया, व्युत्पत्ति के आधार पर हम माने जाएंगे तो क्रिया के दो भेद होते हैं। जैसे पहला क्या है? मूल क्रिया। मूल क्रिया वे धातु, वे धातु होते हैं, मूल क्रिया वे धातु होते हैं जो किसी दूसरे शब्द से न बने हो, यानी कि उनमें किसी दूसरा शब्द कोई जुड़ा ना होता है, कोई जुड़ता नहीं है। जैसे खाना, करना, चलना, बैठना आदि। ऐसे पढ़ना, लिखना, सोना, नाचना, कूदना, बहुत से शब्द होंगे जो क्या होते हैं? मूल क्रिया के धातु होते हैं, यानी कि मूल शब्द माने जाते हैं। इसी प्रकार आता है यौगिक क्रिया। अब आती है यौगिक क्रिया। यौगिक क्रिया क्या है? जो क्रिया का धातु किन्हीं अन्य शब्दों के योग से बनती है, यानी कि जो क्रिया धातु, जो क्रिया या धातु किन्हीं अन्य शब्दों के योग से बनती है, यानी कि अन्य शब्द भी उसमें जुड़ जाते हैं, तो वहाँ यौगिक क्रिया होती है। किसी के योग से जो क्रिया बनती है वह यौगिक क्रिया होती है। तो जैसे चलना, चलना क्या है? मूल धातु क्रिया थी हमारी, मूल क्रिया थी ये। इसी प्रकार चलना से चलाना बना दिया, खाना से खिलाना बन गया, पढ़ना से पढ़ता है, पढ़ना से पढ़ता भी लिख जाते हैं, पढ़ रहा है, ये ऐसे शब्द से बहुत से शब्द आते हैं। ये यौगिक क्रियाएं होती हैं। यौगिक क्रियाओं के निम्नलिखित भेद हैं। पहला है संयुक्त क्रिया। संयुक्त क्रिया क्या होती है? जब दो या दो से अधिक क्रियाएं मिलकर किसी क्रि-, पूर्ण क्रिया को बनाती है। क्या करती है? पूर्ण क्रिया को बनाती है, तो उसे संयुक्त क्रिया कहते हैं। क्या कह रहे हैं? संयुक्त क्रिया जब दो या दो से अधिक क्रियाएं, दो क्रिया हो सकती है या दो से अधिक क्रिया हो सकती है, वो मिलकर के क्या करती है? एक पूर्ण क्रिया को बनाती है, तो उसे संयुक्त क्रिया कहते हैं। संयुक्त क्रिया में एक मुख्य क्रिया होती है तथा एक गौण क्रिया का योग रहता है। जैसे उसकी बात सुनो, उसकी बात सुनो तो काम करते जाओ। क्या करते जाओ? उसकी बात सुनो, काम करते जाओ। तो यहाँ सुन और लो, उसकी बात सुन लो, यानी कि यहाँ क्या है? सुन और लो, ये दो क्रियाओं के मेल से क्या बना? सुन लो क्रिया बनी। क्या बनी? सुन लो क्रिया बनी। और इसी प्रकार करते और जाओ, करते और जाओ क्रिया, ये दो क्रिया का मेल से करते जाओ क्रिया बनी है। अतः ये संयुक्त क्रियाएं हैं। तो ये संयुक्त क्रियाएं हैं। आगे आता है ब भाग। ब भाग क्या है? नाम धातु क्रिया। नाम धातु क्रिया जो क्रिया, जो क्रियाएं क्या होती है? जो क्रियाएं संज्ञा, सर्वनाम या विशेषण शब्दों से बनती है। क्या करती है? जो क्रियाएं संज्ञा, सर्वनाम या विशेषण शब्दों से बनती है वो नाम धातुिक क्रियाएं कहलाती है। जैसे गरम से गरमाना, ठीक है। इसी प्रकार शर्म से शर्माना और लाज से लज्जाना। एक उदाहरण दे सकते हैं, जैसे राम शर्माता है। राम की एक विशेषण है, विशेषता है कि वो शर्माता है। तो यानी कि कह रहे हैं कि जो क्रियाएं संज्ञा, सर्वनाम या विशेषण शब्दों से बनती है उसे हम नाम धातु क्रियाएं कहते हैं। अब तीसरा भाग क्या है? प्रेरणार्थक क्रिया। प्रेरणार्थक क्रिया जब क्या होता है, कर्ता स्वयं कार्य ना करके, यानी खुद कार्य ना करके किसी अन्य से कार्य कराता है, यानी किसी दूसरे से कार्य करवाता है, तब वहाँ प्रेरणार्थक क्रिया कहलाती है। उसे हम प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। क्या है? जब कोई व्यक्ति खुद स्वयं कार्य ना करके किसी अन्य से कार्य करवाता है, यानी कि क्रिया करवाता है, तो वो कौन सी क्रिया होती है? प्रेरणार्थक क्रिया होती है। जैसे लिखवाना, पढ़वाना, है, बुलवाना। ऐसे उदाहरण देते हैं। केशव ने मोहन से पत्र लिखवाया। क्या किया? पत्र लिखवाया। तो मोहन, केशव ने मोहन से, यानी कि स्वयं कार्य नहीं किया केशव ने, मोहन से कार्य करवाया। क्या करवाया? पत्र लिखवाया। तो ये प्रेरणात्मक क्रिया का उदाहरण है। इसी प्रकार गोपाल अपने पत्र को मोहन से पढ़वाता है। गोपाल खुद ना पढ़, पत्र को ना पढ़ करके मोहन से पढ़वाता है। तो ये यहाँ कौन सी क्रिया है? प्रेरणार्थक क्रिया है।
अब चौथा भाग, पूर्वकालिक क्रिया। जब वाक्य में एक क्रिया समाप्त हो जाने के बाद दूसरी क्रिया होती है, यानी कि वाक्य के अंदर एक क्रिया के समाप्त हो जाने के बाद में जब दूसरी क्रिया होती है तब समाप्त होने वाली पहली, यानी कि पहली जो समाप्त हो जाएगी वो दूसरी क्रिया होगी, यानी कि तब समाप्त होने वाली क्रिया, पहले जो समाप्त होने वाली पूर्व क्रिया है वो पहली क्रिया पूर्वकालिक क्रिया कहलाती है। यानी कि जब वाक्य में एक क्रिया के समाप्त हो जाने, यानी कि एक, एक क्रिया यानी कि पहले वाली क्रिया समाप्त हो जाती है, तब वो समाप्त होने वाली क्रिया ही क्या कहलाएगी, पूर्वकालिक क्रिया कहलाती है। जैसे खाकर, खेलकर, उदाहरण से समझ लेते हैं, वह खाना खाकर सो गया। अब देखो, वह खाना खाकर, खाकर, खाकर क्या है, क्रिया। खाना खाकर सो गया, यानी कि खाकर, यानी कि पहली क्रिया क्या किया उसने, खाना खाना, खाना खाया उसने, यानी खाकर, फिर सो गया। पहले खाना खाया यानी कि खाकर क्या है, क्रिया। तो पहली क्रिया यो पूर्वकालिक क्रिया कहेंगे इसको, और दूसरी क्रिया क्या होगी इसमें, सो गया। तो ना इसी प्रकार इसके अंदर है पूर्वकालिक क्रिया कहेंगे तो खाकर शब्द है वो पूर्वकालिक क्रिया है। इसी प्रकार देखिए, वह पढ़कर चला गया। अब पढ़कर, पढ़कर यानी कि पढ़ने वाले क्या है, क्रिया है, और चला, चला, चलना, ये भी क्रिया है। यानी कि पहली क्रिया कौन सी हो रही है, वह पढ़ना, यानी कि पढ़ा था पहले फिर वो चला गया। तो पढ़कर क्या शब्द है, पढ़कर शब्द में क्या है, पढ़कर शब्द में क्या है, वो भी पूर्वकालिक क्रिया है, है ना। तो ये इसी प्रकार इसे हमें पूर्वकालिक क्रिया के ये उदाहरण हैं। अब आपको इसी से रिलेटिव कुछ प्रश्न आपको मैं दे रहा हूँ, वो आपको अपनी नोटबुक में या अपने नोट्स बुक में आप लिख सकते हो और पढ़ सकते हो। तो इनके क्वेश्चन, जो क्वेश्चन है आप मैं दे रहा हूँ वो इसी से रिलेटिव है, वो आप अपनी नोटबुक में कर सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, राम सॉरी सीता रोती है, क्या करती है, सीता रोती है, वाक्य में क्रिया है। अब कौन सी क्रिया है वो आपको बताना है। दूसरा क्वेश्चन है, जिस क्रिया का फल कर्म पर पड़ता है, जिस क्रिया का फल कर्म पर पड़ता है उसे कहते हैं, यानी कि अब उसे क्या कहते हैं, कौन सा कर्म कहते हैं, वो हाँ अभी थोड़ा थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा भी था। जिस क्रिया का फल कर्म पर पड़ता है उसे कहते हैं, यानी क्या कहते हैं वो आपको लिखना है, कौन सा कर्म कहेंगे ना। इसी प्रकार तीसरा क्वेश्चन है, क्रिया किसे कहते हैं। अब क्रिया की डेफिनेशन आपको लिखनी होगी, परिभाषा आपको लिखनी होगी ना, तो आप इसको क्रिया किसे कहते हैं। तीसरा क्वेश्चन था हमारा। अब चौथा क्वेश्चन क्या है, यौगिक क्रिया के कितने भेद होते हैं। अब यौगिक क्रिया भी अभी हमने थोड़ी देर पहले ही पढ़ा है, तो यौगिक क्रिया के कितने भेद होते हैं उनके नाम लिखने हैं। तीन है, चार है, पाँच है, अभी आपने पढ़ा है, उनका आपने नाम लिखना है। और पांचवा, क्वेश्चन क्या है? पूर्वकालिक। अभी थोड़ी जस्ट अभी हमने पढ़ा पूर्वकालिक क्रिया किसे कहते हैं, उसको डेफिनेशन देंगे, थोड़ा सा उदाहरण दे देंगे, है ना। इसी प्रकार सिक्स छठा नंबर क्वेश्चन हमारा क्या है? नाम धातु क्रिया किसे कहते हैं, यानी एक नाम धातु क्रिया किसे कहते हैं, आप उसकी डेफिनेशन लिखोगे, उसका उदाहरण बताएंगे। इसी प्रकार सातवां क्वेश्चन है हमारा, सातवां नंबर प्रश्न क्या है? सकर्मक, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया में क्या अंतर है? सकर्मक तथा अकर्मक क्रिया में क्या अंतर है? ये क्वेश्चन आप करोगे। हम मिलेंगे अगले नेक्स्ट वीडियो में।